दोस्तों जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market यात्रा में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ़्टी बैंक निफ़्टी कल 15 मई यानी कि बुधवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। कल दोस्तों बैंक निफ़्टी का वीकली एक्सपायरी है तो हम इन डिटेल में डिस्कस करेंगे कहाँ पे हमको अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। बैंक निफ़्टी का दोस्तों मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। कल की एनालिसिस की वीडियो में दोस्तों हमने क्लियर डिस्कस किया था, नेगेटिव हम केवल तभी बनेंगे जब ये 47,300 के नीचे निकलेगी। इससे पहले ये बाउंस बैक एरिया है, कहीं से भी बाउंस बैक मार्केट कर सकती है। आज जब दोस्तों पहली 15 मिनट की जो कैंडल बनी उसके बाद मैंने अपडेट आपको कर दिया था टेलीग्राम पे कि भाई पहली 15 मिनट की कैंडल बहुत ज़्यादा बड़ी बनी है और अक्सर ऐसे समय में मार्केट फिर सारा दिन उसी रेंज में घूमती रहती है। लेकिन जितनी ज़्यादा बड़ी कैंडल थी उतने पॉइंट्स भी मिल सकते थे, क्योंकि लोअर में अगर कोई इसमें कोशिश करे एंट्री करने की तो। और एक पेपर ट्रेड करने के लिए मैंने यहाँ पे एक स्टडी भी पोस्ट किया था कॉल साइड का, जिसमें हमको मेरे ख्याल से 100-150 पॉइंट भी गेन देखने को मिला, लेकिन वो कोई कॉल टिप्स नहीं थी, पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी थी। और वो इसलिए हम गए क्योंकि निफ़्टी का सपोर्ट था और बैंक निफ़्टी और निफ़्टी 10 बजे के आसपास दोनों का डेटा पॉजिटिव बन गया था। इस वजह से मैंने वो आपको बताया था कि भाई आप जो मार्केट का रुख है वो मुझे बुलिश लग रहा है। और 48,000 का टारगेट हमारा कल भी हमने डिस्कस किया था, 47,940-50 तक मार्केट जाके भी आए, कहीं ना कहीं कुछ ही मोमेंटम दिया, ज़्यादा मोमेंटम नहीं दिया है। अब कल है भाई बैंक निफ़्टी की एक्सपायरी, कौन सी स्टडी थी वो मैं आपको दिखाऊंगा। कल है दोस्तों बैंक निफ़्टी की एक्सपायरी वीकली। तो एक चीज तो अच्छी है कि जब एक्सपायरी से पहले मार्केट थोड़ा सा साइडवेज हो जाए ना, मान लीजिए एक्सपायरी अगले दिन और उससे पहले दिन एक साइडवेज मोमेंटम दे दिया है, तो उसके अगले दिन बेनिफिट ये होता है कि मार्केट किसी भी साइड एक बड़ा मोमेंटम प्लान कर रही होती है, यानी कि एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है। और अगर दोस्तों एक्सपायरी के पहले दिन बड़ा मोमेंटम आ जाए तो फिर हाई चांस होते हैं कि एक्सपायरी वाले दिन मार्केट साइडवेज रह सकती है। तो आज इसका अपोजिट है, यानी कि आज मार्केट साइडवेज रही है, क्लोजिंग आई है 47,859-60 के आसपास। तो अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों कल फ्लैट खुलती है, रेजिस्टेंस हमारा वहीं रहेगा, सपोर्ट हमारा वहीं रहेगा, थोड़ा सा सपोर्ट चेंज हो जाएगा क्योंकि आज का जो लो है वो टेस्ट हो गया है और ये ब्रेक होने के बाद हम 300, 250, 300 पॉइंट डाउन साइड मार्केट को देख सकते हैं। लेकिन पहले अपर साइड का डिस्कस कर लेते हैं। अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों फ्लैट खुलती है, 48,000 के ऊपर निकल के कोई ऐसा स्विंग बना देती है तो 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के 1:2 1:3 टारगेट के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अगर गैप अप भी खुलती है सीधा 48,000 48,050 इस रेंज में, तो थोड़ा सा इंतजार करूंगा कभी ये थोड़ा सा नीचे आके गैप को फिल करके अगर वापस दिन का हाई ब्रेक करेगी तो ही मैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के वहीं 48,400 48,500 इस टारगेट के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा।
अब पुट साइड का मैं क्या बोल रहा था भाई, आज की जो रेंज है ना इसको आप मार्क कर लीजिए। ये एक रेंज है टेडी, एक हल्का सा ट्रायंगल आपको पैटर्न दिख रहा होगा और इसके साथ जो है वो 50 दिन का मूविंग एवरेज आपको दिख रहा है। बात समझ रहे हो? तो अगर ये मूविंग एवरेज को ब्रेक डाउन करती है, मूविंग एवरेज कितने पे है, 47,700 पे है। तो अगर निफ्टी बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है 700 के नीचे निकल के 600 के आसपास आके एक ऐसा स्विंग बना देती है, ध्यान से सुनिएगा, जब तक ये स्विंग ना बने, मैं 600 इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि 600 आज का लो है, 700 इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि 747,715 पे मूविंग एवरेज है 50 दिन का। तो इन दोनों में जैसा कि मैंने आपको पहले भी सिखाया था, यहाँ पे अगर आप देखोगे मूविंग एवरेज को टच करके मार्केट ने एक स्विंग बनाया, मोमेंटम दिया। तो अगर यहाँ पे मार्केट आती तो इसको टच करके एक स्विंग बना सकते और फिर मोमेंटम दे सकती। तो अगर ऐसा सिनेरियो डाउन साइड बनता है फ्लैट खुलने के बाद, गैप डाउन की बात नहीं कर रहा हूँ, फ्लैट खुलने के बाद, तो हमको 47,300 तक यानी कि 300 350 पॉइंट का एक मोमेंटम मिल सकता है। थोड़ा सा फास्ट हो सकता है, 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं तभी पुट साइड प्लान करना पसंद करूंगा। अगर थोड़ा सा स्पीड से मोमेंटम आ जाए, डाउन साइड आ जाए या फिर गैप डाउन खुल जाए तो पुट साइड में नहीं प्लान करूंगा। गैप डाउन खुलने के बाद मैं प्लान करूंगा कब ये 47,400 300 इस रेंज में आके या तो कोई बुलिश कैंडल बनाए या फिर यहाँ पे आके कोई डब्लू पैटर्न बनाती है। तो दोनों ही सिचुएशन में जब हाई ब्रेक होगा डब्लू पैटर्न का, बुलिश कैंडल का, मैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के वापस से इसी टारगेट के लिए कॉल साइड प्लान कर सकता हूं, दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। ये दोस्तों कल एक्सपायरी के लिए था। और अगर आपको कल मार्केट साइडवेज होती दिखे, sideways in the sense upper side resistance भी बैंक निफ्टी का वही है, डाउन साइड सपोर्ट भी बैंक निफ्टी का कहीं ना कहीं वही है। थोड़ा सा अपर शिफ्ट ये हो गया मूविंग एवरेज की वजह से, क्योंकि मूविंग एवरेज को इसने रेस्पेक्ट किया है। तो अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुल के इस रेंज में दोस्तों आपको फंसती दिखे तो समझ जाना एक्सपायरी है। जैसे आज साइडवेज रखा है वैसे ही साइडवेज रख सकते हैं। दूसरी चीज, अगर कल फिर से पहली 15 मिनट की कैंडल ज़्यादा बड़ी बन जाती है इस तरीके की, तो भी दोस्तों इग्नोर करना जब तक हाई लो अच्छे से ब्रेक ना होकर स्विंग ना बन जाए इस तरीके का, क्योंकि फिर भी अगर बड़ी कैंडल बन जाती है तो भी ये साइडवेज रख के दोनों साइड का थीटा ऑप्शन जो सेलर है, ऑपरेटर है, वो खा सकता है। और आज की 15 मिनट की कैंडल का मैंने क्या डिस्कस किया था, अगर आप देखोगे तो 9 बज के 10 बजे के आसपास, 9:58 पे मैंने बोला था निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का डेटा एज पर एनालिसिस मेरे हिसाब से पॉजिटिव हो गया है। ध्यान रखें आज पहली 15 मिनट की कैंडल ज़्यादा बड़ी बनी है और मार्केट उसके बीच में है, ऐसे में स्टॉप लॉस बड़े हो जाते हैं और ज़्यादातर समय मार्केट साइडवेज यानी कि दिन के हाई और लो के रेंज में घूमते रहते हैं। बिल्कुल आज वैसा ही वो आप चेक कर सकते हो। फिर ये मैंने स्टडी पोस्ट करने की कोशिश की थी बैंक निफ्टी में प्रैक्टिस करने के लिए, पेपर ट्रेड करने के लिए, ये रियल ट्रेड के लिए नहीं होती है भाई। और इसमें कुछ पॉइंट्स हमको मिले, लेकिन ये कोई कॉल टिप्स नहीं है और ना ही है भाई कोई पेड ग्रुप है प्लीज़ भाई, और ना ही मैं ये डेली पोस्ट करता हूँ। अगर कुछ क्लियर ही दिख जाए तो मैं पोस्ट करने की कोशिश करता हूँ, वरना मैं डेटा वगैरह क्या है, बाइंग सेलिंग एरिया क्या है, नए बाउंस बैक एरिया क्या है। जो लाइव मार्केट में जितना मेरे से हेल्प हो सकती है मैं ट्रेडर की अपने व्यू से हेल्प करने की कोशिश करता हूँ। आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ओरिजिनल चैनल का, नहीं तो आप कमेंट में पिन किए हुए लिंक से भी ज्वाइन कर सकते हो। बस एक चीज़ याद रखना, इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल हैं, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे 3-4 गुना ज़्यादा दिख जाएंगे, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं। उनकी पोस्ट पर आपको ऐसे व्यूज नहीं मिलेंगे 40,000 42,000, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं, ठीक है ना। तो भाई मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से किसी को भाई एक पैसा ना दें कॉल टिप्स के लिए। चलिए अब निफ़्टी को देखते हैं। निफ़्टी में दोस्तों मैंने क्या बोला था, अगर ये साइडवेज रहती है, जहां पे जहां पे निफ़्टी की क्लोजिंग दी है, हमने डिस्कस किया था, अगर इसके बीच में खुल के थोड़ा सा समय बिता देती है तो हमको एक 100 पॉइंट का मोमेंटम यानी कि 22,200 100 के ऊपर निकले मतलब 22,200 तक का मोमेंटम मिल सकता है। और कहीं ना कहीं ये 22,270 तक निफ़्टी जाके आई और बहुत अच्छा स्विंग भी निफ़्टी ने बनाया है और वहीं बुलिश ट्रेंड निफ़्टी का भी कंटिन्यू रहा और इसी वजह से बैंक निफ़्टी को भी थोड़ा सा डाउन साइड लेवल से, लोअर लेवल से सपोर्ट मिला था। अब अगर आप देखोगे निफ़्टी में हम फोकस कर सकते हैं कल अगर बैंक निफ़्टी साइडवेज होती दिखे, क्योंकि निफ़्टी की एक्सपायरी कल नहीं है, ठीक है। ऑप्शन चेन में आपको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग दिखेगा। अब आप देखिए ऐसी मार्केट में जब इस तरीके के स्विंग बनते हुए दोस्तों जा रहे हैं तो आप कैसे पुट साइड प्लान करोगे, कितना रिस्की होगा, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। तो अगर निफ़्टी दोस्तों कल क्लोजिंग आई है 22,217 पे, अगर निफ़्टी कल फ्लैट खुलती है, इस स्विंग के ऊपर फिर से निकलती है एक अच्छा मोमेंटम के साथ, तो 15-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं वहीं 100-150 पॉइंट के टारगेट के लिए कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अगर दोस्तों गैप अप खुल जाती है 280 300 की रेंज में, तो भी मैं थोड़ा सा इंतजार करूंगा कब ये 22,280 22,250 के आसपास आए, या फिर कहीं ना कहीं गैप भर के फिर से दिन का हाई ब्रेक करेगी, यानी कि 300 का हाई ब्रेक करेगी, तो मैं वापस से 400 22,400 22,380 टारगेट के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा, दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। अब निफ़्टी में आप पुट साइड कब प्लान करोगे? आप देखिए 50 दिन का मूविंग एवरेज है निफ़्टी में 22,150 पे, तो जब तक इसके नीचे नहीं निकल जाती है, मान लीजिए फ्लैट खुली, हल्की फुल्की गैप डाउन खुले, 22,350 के नीचे, सॉरी 22,150 के नीचे निकल के अगर कोई स्विंग बना देती है तो ही मैं इस बाइंग एरिया तक प्लान करूंगा, यानी कि 22,000 के लेवल तक प्लान करूंगा, 15-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के पुट साइड। अदरवाइज दोस्तों बहुत रिस्की होगा पुट साइड जाना, क्योंकि ट्रेंडिंग मार्केट हमको फॉलो थ्रू मिलता हुआ खासकर निफ़्टी में लग रहा है। हाँ, अगर निफ़्टी गैप डाउन खुल जाती है बड़ा 22,150 से लेके 22,120 के बीच में, और फिर अगर ये 100 के लेवल को ब्रेक करती है तो एक 22,000 जो राउंड लेवल है इसको फिर से निफ़्टी टेस्ट कर सकती है। यहाँ तक मैं पुट साइड प्लान कर सकता हूँ। और यहाँ पे अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बनती है दोपहर बाद या फिर कोई डब्ल्यू पैटर्न बनता है तो वापस से आज के क्लोजिंग प्राइस तक मैं बुलिश प्लान कर सकता हूँ, यानी कि फिर हमको दोनों साइड मोमेंटम देखने को मिल सकते हैं। जैसा भी डेटा होगा मैं आपको अपडेट करने की दोस्तों कोशिश करूंगा लाइव मार्केट में, मेरी पूरी कोशिश रहेगी। अगर आप निफ़्टी का ऑप्शन चेन देखोगे, ऑप्शन चेन इंटरेस्टिंग है, खासकर बैंक निफ़्टी का मैं आपको दिखाऊंगा। क्लोजिंग आई है 22,000 जो स्पॉट प्राइस है वो 22,200 का। अब देखिए कितने लोग भागे। अब आप सोच सकते हो लोग भागे हैं तो क्या हुआ है आज, हमने कल यही डिस्कस किया था। अगर मार्केट शूट करना शुरू करेगी, स्विंग बनाएगी अच्छा सा, तो ये लोग भागेंगे जो इतना अग्रेसिव होके शॉर्ट बैठे हैं, कॉल राइटर यानी कि मंदड़िए हैं, ये जैसे ही भागेंगे मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग बिल्ड हो जाएगी। और निफ्टी में आज वही हुआ, ठीक है। अब आप कल के लिए देखिए 22,250, 22,300 पे बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है। आप खुद सोचिए 250 के आसपास गैप अप खुल जाए और 300 के आसपास निकल के 300 से ऊपर निकलेगा, एक स्विंग बना दे, तो कितने सारे लोग ट्रैप हो जाएंगे। एक शॉर्ट कवरिंग मार्केट में फिर से बिल्ड हो सकते हैं 100-150 पॉइंट की, क्योंकि अगला रेजिस्टेंस 22,400 पर ही है। और in the money out the money जाके भी लोगों के अंदर डर फैला है और जो मंदड़ी है वो भागे हैं पोजीशन को काट के। डाउन साइड देखिए 22,200 पे और 22,100 पे सीधा सीधा सपोर्ट है, फिर 22,000 पे सपोर्ट है। इन तीन जगह से ही हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं। और अगर ये दोपहर पहले डाउन साइड मार्केट जाती है तो दोपहर बाद रिकवरी करने के भी चांस ज़्यादा। 10 बजे के बाद हम ऑप्शन चैन को देखेंगे, इससे पहले देखने का कोई फायदा नहीं है। बैंक निफ्टी का ऑप्शन चैन देखिए, आपको एक चीज़ समझ में आएगी, 48,000 तक तो कुछ नहीं है इतना। 47,800 पे अगर आप देखोगे ओपन इंटरेस्ट 1,06,000 का है मंदड़ियों का और 1,03,000 का तेजड़ी का। यानी कि अगर आप देखोगे जो तेजी वाले हैं वो इतना अग्रेसिव नहीं है, मतलब इन the money में आउट the money में भी जाके। और मंदी वालों को देखिए, मंदड़ियों को देखिए 800 पे है, 47,800 फिर नहीं है। फिर देखिए 48,100, 200, 300, 400 और 500, मतलब 500 पॉइंट तक लाखों में ओपन इंटरेस्ट है और 48,000 पर तो 2 लाख में ओपन इंटरेस्ट है। अब ज्यादा लोग बैठे हैं मंदी की साइड, कम लोग बैठे हैं तेजी की साइड। अब ये ना कई बार उल्टा होता है, ये ऑपरेटर होते हैं कम लोग, क्योंकि इन ज्यादा लोगों का पैसा डूबेगा तभी कम लोगों की जेब में ज्यादा पैसा होगा। अब इन कम लोगों का पैसा डूबा तो इन लोगों को क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। क्या बंटवारे में कुछ नहीं आएगा इनके, तो ये मार्केट को शूट कर सकते हैं। 48,000 के ऊपर निकलेगा, सोचो अगर एक ऐसा स्विंग बन गया तो ये लोग डरना शुरू कर देंगे, स्विंग बनते हैं, वैसे नहीं करेंगे। 48,000 के ऊपर अगर थोड़ा सा भी निकल गई तो ये नहीं करेंगे, पोजीशन ऐड कर सकते हैं। लेकिन कोई स्विंग बन गया तो ये लोग प्राइस एक्शन देख के डरेंगे, पोजीशन काटेंगे और मार्केट में एक 400-500 पॉइंट शॉर्ट कवरिंग बिल्ड हो सकती है। तो इस चीज़ को फोकस कीजिएगा। एक्सपायरी है कल, कोई अच्छा सा स्विंग बस अगर आपको मिल जाए, प्राइस एक्शन मिल जाए, तो एक अच्छा मोमेंटम हमको अपसाइड बैंक निफ्टी में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों तक आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी, जय हिंद।